हेलो एवरीवन, हम CLASS 7 MATHS CHAPTER 6 कर रहे थे जिसका नेम था the triangle and its properties, और ये स्ट्रिक्टली हम NEW BOOK के अकॉर्डिंग कर रहे हैं। देखिए इसकी EXERCISE 6.3 कंप्लीट करना हमने स्टार्ट किया था, जिसकी प्रीवियस वीडियो में क्वेश्चन 1 हम कंप्लीट कर चुके थे। आज हम स्टार्ट करेंगे क्वेश्चन नंबर 2। देखिए क्वेश्चन 2 में लिखा हुआ है find the value of the unknown x and y in the following diagrams. X और वाई की वैल्यू निकालनी है इन सारे डायग्राम्स में से। सबसे पहले करते हैं हम फर्स्ट पार्ट क्वेश्चन 2 का। तो इसमें देखिए हमें देखने को मिल रहा है कि बेसिकली इस x और इस y की वैल्यू हमें निकालनी है। तो अगर हम ध्यान से ऑब्जर्व करें इस डायग्राम को तो हमें यहाँ पे एक्सटीरियर एंगल देखने को मिल रहा है जो कि है 120 डिग्री। तो ये एक्सटीरियर एंगल है तो ये इन दोनों इंटीरियर एंगल के सम के इक्वल होगा, क्योंकि यहाँ पे हम अप्लाई कर सकते हैं exterior angle property of a triangle. Clear? तो सॉल्यूशन लिखेंगे। सबसे पहले हम लिख देंगे क्या कि 120 जो है मेरा, या फिर अगर मैं ये दोनों इंटीरियर एंगल को लिख दूं x प्लस 50 डिग्री, तो ये किसके इक्वल आएगा मेरा 120 डिग्री के इक्वल आएगा। और रीजन हमें जरूर लिखना पड़ेगा, exterior, exterior angle property, property of a triangle. ठीक है, मैं आपको पहले ही बता चुका हूं कि ये जो रीजन है बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। अब ये प्लस फिफ्टी है, इस साइड आएगा तो माइनस हो जाएगा, तो 120 माइनस फिफ्टी डिग्री, तो x की वैल्यू कितनी आ जाएगी, आई थिंक 70 डिग्री है ना। तो ये हमारी x की वैल्यू आ गई इससे। अब लेकिन हमें y की भी वैल्यू निकालनी है, x की वैल्यू तो हमने निकाली, लेकिन y की भी वैल्यू हम निकालेंगे। कैसे निकालेंगे आप थोड़ा सा सोचिए, ठीक है, अपना भी दिमाग लगाने की जरूरत है। अब मैं यहाँ मेंशन कर देता हूँ कि ये जो मैंने x की वैल्यू निकाली है ये कितनी निकाली है, 70 डिग्री। अब अगर आप ध्यान से देखो, देखो तो हमारे पास इस x की वैल्यू है और हमारे पास ये 50 ऑलरेडी है और ये y, तो ये तीनों मेरे इंटीरियर एंगल्स हैं ट्राइंगल के। तो इन तीनों एंगल को अगर मैं प्लस करूंगा तो 180 डिग्री के इक्वल आएगा। रीजन क्या होगा मेरा, angle sum property of a triangle. तो देखिए ध्यान से, x plus y plus 50 degree, इन तीनों को अगर मैं प्लस कर देता हूँ ट्राइंगल के तीनों इंटीरियर एंगल को, तो इनका सम हमेशा 180 डिग्री के इक्वल आता है। और इसका रीजन क्या होता है, angle sum property, property of a, of a triangle. ठीक है, ये भी हमें पता है। अब आप ऑलरेडी निकाल चुके हैं x की वैल्यू जो कि है 70 डिग्री, तो यहाँ पे x की जगह मैं क्या रख सकता हूँ, 70 डिग्री। क्लियर? तो x के नीचे मैंने क्या लिख दिया 70, लेकिन y की वैल्यू मुझे नहीं पता तो मैं एज इट इज लिख देता हूँ, और ये 50 भी एज इट इज, सब कुछ एज इट इज लिख देता हूँ, बस y की जगह, x की जगह मैंने 70 लिख दिया क्योंकि मैंने उसकी वैल्यू निकाल ली है।
अब 70 और 50 इन दोनों को मैं ऐड कर दूंगा तो आ जाएगा मेरा 120 डिग्री और y मेरा एज इट इज रहेगा और 180 भी। अभी 120 प्लस में इस साइड आएगा तो माइनस में, क्लियर। तो यहाँ पे सिर्फ y बचा रहेगा, 180 एज इट इज, लेकिन प्लस 120 बन जाएगा माइनस 120 इस साइड आकर के, क्लियर है। तो यहाँ से y की वैल्यू 180 में से 120 माइनस करेंगे तो y की वैल्यू आ जाएगी हमारी 60 डिग्री, क्लियर। तो what is the value of y, 60 degree. तो अगर आपने देखा हो ध्यान से तो यहाँ पे हमें एक्सटीरियर एंगल प्रॉपर्टी भी लगानी पड़ी है और इंटीरियर एंगल प्रॉपर्टी भी, सॉरी हाँ angle sum property of a triangle, क्योंकि वो इंटीरियर एंगल से ही रिलेटेड होती है, क्लियर। आ जाते हैं बच्चों सेकंड वाले पार्ट पर। तो यहाँ पे अगर आप ध्यान से देख रहे हो तो मुझे x ये दिख रहा है और y ये भी दिख रहा है, तो बहुत ही आसान सा दिख रहा है कि ये देखिए 80 और y ये दोनों एंगल जो है वो वर्टिकली अपोजिट एंगल है। वर्टिकली अपोजिट एंगल क्या होते हैं, जब दो लाइन एक दूसरे से टकराती हैं तो ये के ऊपर वाला एंगल और ये नीचे वाला एंगल, ये दोनों एक दूसरे के क्या होते हैं, इक्वल, या फिर ये साइड वाला एंगल और ये साइड वाले एंगल, ये दोनों भी एक दूसरे के इक्वल होते हैं। तो अगर आप देख रहे हो तो यहाँ पे हमारे लिए एक ऐसी लाइन और एक ऐसी लाइन कट रही है, ऊपर वाला 80 है और नीचे वाला हमारा y है, तो y की वैल्यू हमारी क्या हो जाएगी, 80 हो जाएगी। सॉल्यूशन में हम क्या लिखेंगे, y equals to 80 degree. Reason क्या लिखेंगे, वर्टिकली, वर्टिकली अपोजिट या फिर ऑपोजिट एंगल्स, ठीक है, बस इतना कर देना है। तो हमें तो y की वैल्यू डायरेक्ट ही मिल गई, क्लियर है, हमें कुछ मेहनत भी नहीं करनी पड़ी, बस पता होना चाहिए कि कौन से होते हैं वर्टिकली अपोजिट एंगल। तो यहाँ पे मैं मेंशन भी कर देता हूँ कि y की value is equals to 80 degree. अब अगर आप ध्यान से देखें तो ये इस वाले पर्टिकुलरली ये जो नीचे वाला ट्राइंगल है ना, इसमें एक y इंटीरियर एंगल है, एक 50 इंटीरियर एंगल है और x भी एक इंटीरियर एंगल है। तो अगर मैं y प्लस x प्लस 50 अगर मैं ऐसे लिख देता हूँ तो इसकी वैल्यू 180 डिग्री के इक्वल आएगी। रीजन क्या हो जाएगा, angle sum property of a triangle, clear, जो हमने ऊपर अभी अभी लिखी थी ना, angle sum property of a triangle, वही तीनों angle, angle sum property of a triangle, ठीक है, बस ये थोड़ा सा याद रखना। अब y की वैल्यू आप ऑलरेडी देख चुके हैं जो कि है 80 डिग्री के इक्वल, तो यहाँ मैं y की जगह क्या डाल सकता हूँ, 80 डाल सकता हूँ, तो यहाँ पे मैंने 80 लिख दिया, plus x equals to plus 50 भी लिखना पड़ेगा हमें, प्लस 50 इक्वल्स टू 180 degree. Clear? अब 180 प्लस 50 इन दोनों को हम ऐड कर देंगे, है ना, तो 130 हो जाएगा और प्लस एक्स इस साइड ऑलरेडी हमारा बचा है, मतलब 50 और 80 को हमने प्लस कर दिया। अब ये प्लस में इस साइड आएगा तो माइनस, तो x की वैल्यू क्या आ जाएगी 180 तो एज इट इज रहा, लेकिन माइनस में 130 आ गया, तो x की वैल्यू आ जाएगी हमारी 50 डिग्री। 180 में से 130 तो माइनस करोगे तो क्या आ जाएगा 50 डिग्री आ जाएगा। Clear? So this is the answer for the second part. Y की भी वैल्यू हमने निकाल ली और x की वैल्यू निकाल ली। तो थोड़ा सा बस एंगल्स और प्रॉपर्टीज का नॉलेज होना चाहिए, इजीली आप निकाल सकते हैं। इसके बाद आगे आ जाते हैं हम थर्ड वाले पार्ट पे। तो थर्ड वाले पार्ट में भी आप देखेंगे ये 50 और ये 60, ये इंटीरियर एंगल्स है और ये जो x है वो एक्सटीरियर एंगल है। तो x की वैल्यू क्या हो जाएगी हमारी, x की वैल्यू क्या हो जाएगी, यहाँ पे हम एक्सटीरियर एंगल प्रॉपर्टी लगा सकते हैं 50 प्लस 60 के इक्वल। क्लियर? तो मैं यहाँ पे क्या लिख रहा हूँ, solution x will be equals to 50 plus 60 degree और यहाँ पे रीजन क्या लिखेंगे, एक्सटीरियर, एक्सटीरियर एंगल प्रॉपर्टी, ठीक है, ऑफ अ, ऑफ अ, मैं ट्रायंगल का यहाँ पे साइन बना देता हूँ, आप ट्रायंगल पूरा लिख लेना। तो फिर इधर से मेरी x की वैल्यू क्या आ जाएगी, 50 प्लस 60 होती है 110 degree. So the value of x will be equals to 110 degree. इसके बाद आ जाते हैं हम, देखिए ये मेंशन कर देते हैं हम यहाँ पे x की जगह, दैट इज 110। अब अगर आप ध्यान से देख रहे हो तो ये 50, ये 60 और ये y, ये तीनों इंटीरियर एंगल हैं ट्रायंगल के। क्लियर? तो मैं अगर लिखना चाहूँ तो 50 प्लस 60 प्लस x इक्वल्स टू कितना हो जाएगा मेरा 180 डिग्री। और यहाँ पे मैं लिखूंगा angle sum property of a triangle, angle sum property, angle sum property of a triangle, ठीक है, क्योंकि हमने ट्रायंगल के तीनों इंटीरियर एंगल को प्लस किए तो उनका सम तो 180 डिग्री के इक्वल ही आएगा। अब हम 50 प्लस 60 कितना हो जाएगा, 110 डिग्री हो जाएगा ये, plus x equals to 180 degree. Clear? तो x की वैल्यू क्या आ जाएगी, 180 माइनस 110, तो x की वैल्यू आ जाएगी 180 में से 100, ये प्लस में है ना 110, तो इस साइड आएगा तो माइनस में, तो ये 70 डिग्री हो जाएगी। So the value of x will be equals to 70 degree, sorry y है ये, सॉरी y, ये जो अंदर वाला एक एंगल है ये y है, मुझे x लिख दिया मैंने, ठीक है। तो ये वाला जो x है ये y है, ये वाला भी y है, ये वाला भी y है और ये वाला भी y है। इन सब की जगह मुझे क्या लिखना पड़ेगा, y, मैं कर देता हूँ क्योंकि ये इंटीरियर एंगल्स है ना।
Y Y X की वैल्यू ऑलरेडी हम निकाल चुके हैं। Y will be equals to 70 degree. So बच्चों ये वाला हो गया हमारा थर्ड वाला पार्ट। अब हम आ जाते हैं फोर्थ वाले पार्ट पे। फोर्थ वाले पार्ट में भी अगर आप ध्यान से देख रहे हो तो हमें एक वर्टिकली अपोजिट एंगल देखने को मिल रहा है। तो x की वैल्यू कितनी हो जाएगी हमारी, 60 डिग्री हो जाएगी। रीजन लिख देंगे vertically, vertically opposite, vertically opposite angles, ठीक है, बस इतना कर देना है। तो x की वैल्यू आपको क्या मिल गई, x की वैल्यू यहाँ से हमें मिल गई 60 डिग्री, है ना। अब आपको चाहिए y की वैल्यू। Y की वैल्यू देखोगे तो ट्राइंगल के तीनों इंटीरियर एंगल दिख रहे हैं हमें, ये y, ये 30 और ये x, ये तीनों इंटीरियर एंगल है ट्राइंगल के। तो आप लिख सकते हैं x plus y plus thirty equals to one eighty degree और angle sum property of a triangle reason हो गया, angle sum property, property of a triangle. Clear. अब हम जानते हैं ऑलरेडी x की वैल्यू हम निकाल चुके हैं जो कि है 60, तो x की जगह मैं क्या लिख दूंगा, 60 लिख दूंगा, ठीक है। और y तो मैं एज इट इज ही लिखूंगा, और 30 भी एज इट इज ही लिखूंगा, 180 भी एज इट इज लिखूंगा। अब 60 प्लस 30 इन दोनों को मैं ऐड कर दूंगा तो आ जाएगा मेरा 90 डिग्री, और इस साइड मेरा सिर्फ y बचा रहेगा और ये 180 डिग्री। 90 प्लस में इस साइड आएगा तो माइनस में, तो y की वैल्यू क्या हो जाएगी 180 माइनस 90, तो y की वैल्यू आ जाएगी 180 में से 90 माइनस करेंगे तो 90 ही बचेगा। तो y की वैल्यू आ गई हमारी कितनी, 90। x की वैल्यू कितनी आ गई, 60। तो फोर्थ पार्ट में 60 और 90 डिग्री आ जाएगा। अब आ जाओ बच्चों फिफ्थ वाले पार्ट पर, ठीक है। फिफ्थ वाले पार्ट में भी साफ साफ दिख रहा है कि ये तो हमारे वर्टिकली अपोजिट एंगल्स आ गए, क्लियर। तो हम डायरेक्ट लिखेंगे y की वैल्यू तो हमारी सीधी 90 आ गई, क्लियर। और reason V vertically O opposite, A means angle, V O A, मैं ऐसे शॉर्ट फॉर्म में लिख रहा हूँ, आप पूरा लिखना, ठीक है। इसके बाद हम आ जाते हैं, इसको मैं लिख देता हूँ y की जगह, अ, 90 डिग्री, क्योंकि ये वैल्यू हमने निकाल ली है। अब आप देखेंगे ट्राइंगल के तीनों इंटीरियर एंगल को अगर, अ, ऐड करते हैं हम तो कितना आता है, 180 डिग्री के। इसका मतलब ये हुआ y plus x plus x, ये जो ब्लू कलर से मैंने बनाया है ये इंटीरियर एंगल है ट्राइंगल के, तो इनका सम क्या आ जाएगा 180 डिग्री के इक्वल। और यहाँ पे रीजन क्या लिखोगे, angle sum property of triangle, angle sum property of a triangle का साइन बना दिया मैंने, क्लियर। अब आप y की वैल्यू ऑलरेडी निकाल चुके हैं जो कि है 90 डिग्री, तो यहाँ y की जगह मैं क्या डाल दूंगा, 90 degree. Similarly x plus x, ये दोनों x प्लस x क्या बन जाएंगे मेरे, 2x बन जाएंगे, इक्वल्स टू 180 डिग्री। 90 प्लस में है, इस साइड आएगा तो माइनस में हो जाएगा, ठीक है। तो two x will be equals to one eighty minus ninety, clear. तो two x will be equals to one eighty में से नाइन्टी माइनस करेंगे तो नाइन्टी ही बचेगा। टू एक्स का मतलब होता है टू मल्टीप्लाई बाय एक्स, और कोई चीज़ इस साइड मल्टीप्लाई में आए तो इस साइड आती है अनदर साइड तो डिवाइड में हो जाती है, मतलब नाइन्टी के नीचे आ जाएगा टू। अब नाइन्टी को टू से डिवाइड कर देता हूँ साइड में, देखिए कहीं, तो टू फोर जा हमारा होता है एट, नाइन में से एट माइनस किया वन आया, ये जीरो नीचे आएगा, टू फाइव जा हमारा हो जाता है टेन, क्लियर। तो आंसर कितना आया मेरा फोर्टी फाइव। तो यहाँ पे एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी बच्चों, फोर्टी फाइव डिग्री, क्लियर। तो x की वैल्यू आ गई फोर्टी फाइव, y की आ गई हमारी नाइन्टी, ठीक है। तो इस तरीके से हमारा हो चुका है ये फिफ्थ वाला पार्ट भी कंप्लीट। इसके बाद अब आते हैं हम लास्ट पार्ट है इस क्वेश्चन का, जो कि है सिक्स्थ पार्ट। थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड दिख रहा है लेकिन ऐसा है नहीं। सबसे पहले आप अगर इन दोनों को देखोगे तो ये वर्टिकली अपोजिट एंगल है, तो आप क्या लिख सकते हैं कि ये जो y की वैल्यू है, मतलब y और x एक दूसरे के ये क्या है, इक्वल है। तो यहाँ पे हम क्या लिख देंगे, vertically opposite angle, short form में लिख रहा हूँ, आप पूरा लिखना, क्लियर है। तो x और y एक दूसरे के क्या है, इक्वल है। सिमिलरली अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे भी वर्टिकली अपोजिट एंगल हमारा बन रहा है, तो मैं इधर पे भी ये जो रेड कलर से आपको दिख रहा है तो ये नीचे वाला भी मैं x लिख सकता हूँ। सिमिलरली यहाँ पे भी मेरा क्या बनेगा, वर्टिकली अपोजिट एंगल, तो ये वाला जो मैं देखिए यहाँ पे मैं x लिख रहा हूँ, क्लियर है। फिर से मेंशन करता हूँ इसको, इसको, ये सारे वर्टिकली अपोजिट एंगल है। अब देखिए ध्यान से, ये वाला x मैं आपको ब्लू कलर से दिखा रहा हूँ, और ये वाला x और ये वाला y, ये तीनों ट्रायंगल के इंटीरियर एंगल्स हैं, है या नहीं आप बताइए। ये ये तीनों जो एंगल है वो ट्रायंगल के इंटीरियर एंगल है, और अगर इंटीरियर एंगल को प्लस कर देते तो किसके इक्वल आता है, 180 डिग्री के इक्वल आता है, क्लियर है। Angle sum property of a triangle, तो हम क्या लिखेंगे, x plus x plus y किसके इक्वल हो जाएगा, 180 डिग्री के इक्वल हो जाएगा। यहाँ रीजन लिखेंगे angle sum property of a triangle, angle sum property of a triangle, clear है। अब अभी अभी हमने प्रूव किया है कि जो x है वो y के इक्वल है और जो y है वो x के इक्वल है, मतलब x इक्वल टू वाई है तो y इक्वल टू x भी होगा। तो ये पहले तो मैं x plus x as it is लिखता हूँ, नीचे देखिए x प्लस x, लेकिन y की जगह भी मैं क्या लिख सकता हूँ, x लिख सकता हूँ, क्योंकि y की वैल्यू मेरी किसके इक्वल है, x के इक्वल है। तो इस y की जगह मैं क्या लिख रहा हूँ, x लिख रहा हूँ, 180 डिग्री। अब X plus x plus x क्या हो जाएगा मेरा? थ्री एक्स हो जाएगा equals to one eighty degree. Three x का मतलब होता है थ्री मल्टीप्लाई बाय एक्स और कोई चीज़ मल्टीप्लाई में होती है तो अनदर साइड जा करके डिवाइड में चली जाती है। तो एक्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी? वन एट्टी अपॉन थ्री। तो एक्स की वैल्यू आ जाएगी थ्री सिक्स जा एटीन मतलब इसको डिवाइड करेंगे तो सिक्सटी डिग्री आ जाएगा। तो एक्स की वैल्यू हमारी कितनी आ गई? सिक्सटी डिग्री आ गई। और अगर एक्स की वैल्यू सिक्सटी आ गई तो वाई की भी कितनी आएगी? सिक्सटी आएगी, क्योंकि एक्स की वैल्यू वाई के इक्वल है। ठीक है? तो इससे हमें क्या पता चलता है कि दोनों एक्स और वाई हमारे सिक्सटी सिक्सटी डिग्री के इक्वल है। क्लियर है? तो बच्चों इस तरीके से हमारे सिक्स्थ पार्ट भी कंप्लीट हो गया और हमारा आ, ये जो EXERCISE है आई थिंक देखते हैं हम सबसे पहले इस क्वेश्चन के टोटल सिक्स पार्ट्स थे, हमने छः के छः पार्ट कंप्लीट कर लिए हैं। क्लियर है? तो देखिए सिक्स पार्ट कंप्लीट होने के साथ ही साथ हमारी EXERCISE 6.3 भी कंप्लीट हो चुकी है। इसके बाद देखेंगे हम EXERCISE 6.4 नेक्स्ट वीडियो में। सारी वीडियोस की लिंक डिस्क्रिप्शन में मिलेगी, प्लेलिस्ट बनी हुई है, उस प्लेलिस्ट पर क्लिक करेंगे सारी वीडियोस ओपन हो जाएंगी और वहां से आप कंप्लीट चैप्टर कवर आउट कर सकते हैं। कोई भी डाउट रहे कमेंट सेक्शन में पूछिए। मिलते हैं बच्चों नेक्स्ट वीडियो में, बाय।